Hello everyone, MP constable 2020 के लिए Maths का ये है Part - 3 और ये है 19 अगस्त 2017 का शिफ्ट 2 का पेपर। फर्स्ट क्वेश्चन है, a bag contains 5 black and 6 white balls. एक बैग में 5 ब्लैक और 6 वाइट बॉल्स हैं, तो 2 बॉल्स को निकालना है। तो what is the probability that the balls drawn are white? Ball के वाइट होने की प्रोबेबिलिटी फाइंड करना है। प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं? फेवरेबल केसेस ऊपर लिखते हैं और टोटल केस नीचे। तो इसमें टोटल केस कितने हो रहे हैं? 6 और 5। या फिर ये तो फॉर्मूला हो गया प्रोबेबिलिटी का, इसको निकालने के दो तरीके हैं कि एक तो हम ऐसे ही सेलेक्ट कर लें, हमें वाइट बॉल्स निकालना है, मतलब जो बॉल निकालनी है वो वाइट हो, तो वाइट यहाँ पर कितनी है? 6 है। तो 6 में से सबसे पहले हम एक बॉल निकाल लेते हैं। 6 बॉल्स हैं, उसमें से हमें एक निकालना है, तो उसकी, उसके चांसेस कितने हो जाएंगे वाइट होने के? 6, मतलब 6 वाइट बॉल्स हैं, तो उन 6 में से हम कोई एक बॉल निकाल सकते हैं, तो 6 तरीके हो गए। डिवाइड में टोटल, टोटल कितने हैं? 11 इंटू, क्योंकि हमने ये एक बॉल तो निकाल ली है, इंटू हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि अभी और निकालना है, और के लिए हम इंटू का साइन लगाते हैं। तो एक बॉल निकाल ली, अब दूसरी बॉल निकालनी है, तो छः, छः थी वाइट बॉल्स, अब 6 में से एक तो निकाल ली, अब कितनी बची? 5। तो उन 5 में से कोई एक बॉल निकाल सकते हैं हम, तो 5 तरीके हो गए। डिवाइड में टोटल, टोटल कितने बचे? पहले 11 थी, एक निकाल चुके, तो 11 में से एक जाएगा 10। इसको सॉल्व कर लो, ये 10 कैंसिल होगा 5 से 2 बार और 2 से ये 3 बार, तो यहाँ पर 3 बचेगा, तो 3/11 इसकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। कि हम इसको कॉम्बिनेशन से भी निकाल सकते हैं, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में सी की हेल्प से, कॉम्बिनेशन से मतलब सेलेक्ट करके। प्रोबेबिलिटी में क्या करते हैं, फेवरेबल केसेस ऊपर लिखते हैं, तो फेवरेबल केसेस कितने हो जाएंगे, ये प्रोबेबिलिटी। सिलेक्ट करना है हमें, 2 गेंदें निकालना है, टोटल कितनी है 6, तो 6 सी और 2, 6 हैं, 6 में से हमें 2 निकालना है, तो हम 6 सी 2 लिखेंगे। डिवाइड में टोटल, टोटल केसेस कितने हो रहे हैं, टोटल है 11 बॉल्स, उसमें से हमें 2 सेलेक्ट करनी है, तो 11 सी 2, 6 सी 2। यहाँ पर 6 हमने इसलिए लिया क्योंकि हमें वाइट बॉल निकालनी थी और वाइट बॉल की टोटल नंबर कितने थे, 6, तो 6 में से हमें 2 सेलेक्ट करनी थी, इसलिए 6 सी 2 और टोटल थी 11, तो 11 सी 2। अब इसको फॉर्मूले से भी ओपन कर सकते हैं सी को, लेकिन ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि 6 है तो 6 को 2 बार खोलो, 6 इंटू 5 और नीचे जो है 2, 2 को पूरा 2 इंटू 1, डिवाइड में 11 को 2 बार तक, 11 इंटू 10, 10 तक जाएगा क्योंकि 2 लिखा हुआ है 2, और फिर 2 को पूरा 2 इंटू 1। अब ये एक पार्ट है और ये एक पार्ट है, तो ये जब ऊपर जाएगा तो पलट जाएगा, सिक्स इंटू फाइव डिवाइड में टू इंटू वन इंटू ये चेंज हो जाएगा, ये नीचे का ऊपर हो जाएगा, टू इंटू वन डिवाइड में इलेवन इंटू टेन। ये टू इंटू वन से two into one cancel, five से ये दो बार कैंसिल हो जाएगा और टू से ए सिक्स थ्री बार, तो ये आ जाएगा थ्री बाय इलेवन। तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री बाय इलेवन, प्रायिकता आई थ्री बाय इलेवन। नेक्स्ट है what is the value of x and y. X और वाई की वैल्यू निकालना है, इसको और इसको जोड़ना है तो इतना मिलेगा। तो ये एक्स है और ये वाई, इनकी वैल्यू निकालनी है, तो इसको हम ऐसे ही लिख लेते हैं जैसे प्लस करते हैं, four three x five six seven और ये five three y two six, इन सबको प्लस करना है तो कितना मिलेगा four eight nine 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 three. तो पहले थ्री लास्ट में, फिर नाइन, इनके नीचे नाइन नाइन एट और ये फोर। तो हम इसमें प्लस करेंगे सेवन और सिक्स थर्टीन, तो थ्री लिखा हुआ है और वन कैरी यहाँ पर आएगी, तो सिक्स सेवन एट नाइन, ये नाइन यहाँ तक पूरा सही लिखा हुआ है। उसके बाद फाइव और वाई को प्लस करेंगे तो नाइन आना चाहिए, तो फाइव में क्या प्लस करें कि नाइन आ जाए, फाइव में हम फोर जोड़ दें तो नाइन आ जाएगा और इससे बड़े कोई ऑप्शन है भी नहीं यहाँ पर, तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर। या फिर इसको नॉर्मल ऑप्शन से भी देख सकते हैं कि एक्स और वाई की जगह पर रख रख के देख लो, जिनसे आंसर सही आ रहा है वो आंसर हो जाएगा। अब यहाँ तक फोर हो गया, ये नाइन, इसके बाद x प्लस थ्री को जोड़ेंगे तो नाइन आना चाहिए। थ्री में कितना प्लस करें, सिक्स प्लस कर दें तो ये नाइन मिल जाएगा, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी सिक्स। तो ये नाइन मिला, थ्री प्लस फाइव एट और फोर और ये फोर, तो पूरा आंसर यहाँ तक सेम हो रहा है, मतलब x इक्वल टू सिक्स और y equal to four. Next है average of first eight multiples of fourteen, fourteen के एट मल्टीपल्स का एवरेज निकालना है, तो हम फोर्टीन के टेबल आठ तक लिख लेते हैं, fourteen, twenty eight, forty two, fifty six, five बार सेवेंटी, फिर एट्टी फोर, नाइन्टी एट और एक सौ बारह, ये आठ तक हो गए। अब इन सबको प्लस करना है और एट से डिवाइड करना है क्योंकि टोटल कितने हैं, एट हैं। इसके अलावा इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि जब कभी भी इस तरह से प्लस करना हो, मतलब इस तरह से जब एवरेज निकालना हो, एवरेज निकालने के लिए जब एक लाइन बन रही हो, सीरीज बन रही हो और उन सब में सेम सेम डिफरेंस हो रहा हो, फोर्टीन फोर्टीन का डिफरेंस है, तो हम केवल फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म को प्लस करके टू के टू से डिवाइड कर देंगे तो भी उतना ही एवरेज आएगा। तो फोर्टीन है फर्स्ट वाली, लास्ट है वन वन टू, डिवाइड कर देंगे टू से, ये सिक्स और बारह डिवाइड टू, सिक्स से कैंसिल हो जाएगा और फिर ये थ्री, सिक्सटी थ्री, इसका एवरेज सिक्सटी थ्री आ गया, थर्ड ऑप्शन। लेकिन ये तभी करेंगे जब इन सब में सेम चीज, सेम नंबर का अंतर हो, तो फर्स्ट और लास्ट को प्लस करके टू के टू से डिवाइड कर देंगे तो भी सेम एवरेज ही आता है। नेक्स्ट है सेवन फिफ्टी रुपीज़ को सेवन फिफ्टी को ए बी सी में डिवाइड करना है और A ratio B, B ratio C इतना दिया है तो बी का शेयर कितना होगा। इस तरह का सेम क्वेश्चन पिछले वीडियो में भी किया था, तो ए बी सी का रेशो निकाल लेंगे हम तीनों का, ए रेशो बी और बी रेशो सी, इस फॉर्मेट में हम इसे लिखेंगे। ए और बी कितना दिया गया है, फाइव रेशो टू और B C seven ratio thirteen. तो टू के साइड में जगह है वहाँ पर हम टू ही लिखेंगे और सेवन के साइड में सेवन ही लिख देंगे और नीचे की तरफ मल्टीप्लाई करेंगे। तो five into seven thirty five ratio fourteen, two into thirteen twenty six. ये रेशो आ गया ए बी और ये सी। अब टोटल दिया गया है सेवन फिफ्टी, तो तीनों को प्लस करेंगे। तीनों को प्लस करने पर सेवेंटी फाइव आएगा इक्वल टू टोटल कितना दिया गया है सेवन फिफ्टी, उसके इक्वल में लिखेंगे तो यहाँ से वन इक्वल टू कितना आ जाएगा, सेवेंटी फाइव को इसमें डिवाइड कर देंगे हम तो टेन बार कैंसिल हो जाएगा, तो वन इक्वल टू टेन मिलेगा। और पूछा क्या है बी का शेयर, तो बी का रेशियो कितना है फोर्टीन, तो यहाँ से फोर्टीन बराबर कितना आ जाएगा, यहाँ पर दोनों साइड फोर्टीन का मल्टीप्लाई कर देंगे हम तो फोर्टीन ये वन फोर जीरो आ जाएगा, बी का शेयर हो जाएगा वन फोर्टी। नेक्स्ट है how many litres of acid are there in twelve litres of a twenty percent solution. तो यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट ही तो निकालना है और टोटल दिया गया है ट्वेल्व, तो टोटल का ट्वेंटी परसेंट निकाल देते हैं। ट्वेंटी परसेंट का साइन हटाएंगे तो डिवाइड में हंड्रेड इंटू टोटल कितना है ट्वेल्व, ये जीरो से जीरो और ये फाइव बार कैंसिल हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा ट्वेल्व बाय फाइव और इसे कैंसिल करेंगे तो टू बार पॉइंट फोर बार ट्वेंटी, टू पॉइंट फोर लीटर इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। एट्थ है थ्री टेबल्स और टू चेयर की कीमत इतनी है और टू टेबल और थ्री चेयर्स की कॉस्ट इतनी है, तो cost of five tables and five chairs कितनी हो जाएगी। तो एक टेबल की कीमत हम मान लेते हैं कि टी है, तो थ्री टेबल की कितनी हो जाएगी थ्री टी, और एक चेयर की मान लेते हैं कि सी है, तो दो चेयर की कितनी हो जाएगी टू सी। इनको प्लस करेंगे तो टोटल कॉस्ट हो जाएगी, टोटल कॉस्ट कितनी है इनकी टू वन फाइव। इसी तरह से हम टू टेबल की निकालेंगे, two table two T plus three C, इन सब की कितनी है टू फाइव जीरो। ये दो इक्वेशन बन गई, इनको हम सॉल्व कर देंगे। लेकिन क्वेश्चन में पूछा गया क्या है, फाइव टेबल्स और फाइव चेयर्स की कीमत पूछी है, तो फाइव टेबल, एक टेबल की टी हो जाएगी और फाइव टेबल की फाइव टी प्लस एक चेयर की सी, तो फाइव चेयर की फाइव सी इक्वल टू, ये फाइंड करना है। मतलब हमें टी के आगे फाइव लाना है और सी के आगे भी फाइव लेके आना है। तो अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को जोड़ दें, प्लस कर दें, तो थ्री प्लस टू कितना फाइव हो जाएगा, फाइव टी, और टू थ्री फाइव हो जाएंगे, तो फाइव सी, यहीं से हमें फाइव टी और फाइव सी मिल गया है, इक्वल टू इन दोनों को प्लस करेंगे तो फाइव, ये सिक्स और फोर, तो फाइव टी और फाइव सी की वैल्यू कितनी आ गई फोर सिक्स फाइव, इनकी कीमत हो जाएगी four six five, third option.
नाइन्थ क्वेश्चन है, a shopkeeper bought six tons of wheat, छः टन गेहूं खरीदता है वो इतनी रेट पर और उन्हें बेच देता है, मतलब छः टन नहीं बेच रहा है, उसमें से फोर पॉइंट सेवन टन को बेच देता है इतनी रेट पर, और तो उसे कितना प्रॉफिट होगा अगर बाकी बचे हुए गेहूं वो इतनी रेट पर बेच दे तो। प्रॉफिट निकालना है तो प्रॉफिट के लिए सबसे पहले हम कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस निकाल लें। कॉस्ट प्राइस मतलब उसने खरीदे छः टन खरीदे थे इतने की रेट पर, ये टन में दिया गया है और रेट दिया गया है पर केजी में, तो एक टन में हज़ार किलोग्राम होते हैं, तो इस सिक्स टन को हम किलोग्राम में चेंज कर लेते हैं, तो सिक्स में थाउजेंड का मल्टीप्लाई कर देंगे तो इतने किलोग्राम आ गए टोटल, और एक किलोग्राम की कीमत इतनी है तो इतने किलोग्राम कितनी हो जाएगी, इसमें वन पॉइंट एट जीरो का मल्टीप्लाई कर देंगे। इसे सॉल्व करेंगे तो ये पॉइंट हटाएंगे हम, डिवाइड में हंड्रेड आ जाएगा क्योंकि दो नंबर लिखे हुए हैं, तो पॉइंट हटाएंगे यहाँ से दो जीरो यहाँ पर आ जाएंगे। अब कैंसिल करेंगे दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, कॉस्ट प्राइस आ जाएगी दो जीरो लास्ट में एट और ये ten, one zero eight zero zero इतनी कॉस्ट प्राइस आ गई है। अब सेलिंग प्राइस निकालेंगे तो सेलिंग प्राइस वो एक साथ नहीं बेच रहा है, छः टन थे उसमें से इसने फोर पॉइंट सेवन टन पहले बेच दिए, तो फोर पॉइंट सेवन टन इसको हम किलोग्राम में चेंज करेंगे तो एक टन में हज़ार के जी होते हैं, तो इसमें हम हज़ार का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये पूरे किलोग्राम आ गए। और इतने के रेट, कितने रेट पर बेच रहा है वो, दो रुपये की रेट पर, एक किलोग्राम की इतनी तो इतने की इतनी हो जाएगी, टू का मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको सॉल्व करेंगे तो ये डिवाइड में एक टेन आ जाएगा, फिर ये एक ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, इसका मल्टीप्लाई करेंगे ये फोर और nine, nine four zero zero. अब बाकी बचा हुआ कितना है, सिक्स था टोटल, सिक्स टन थे उसमें से फोर पॉइंट सेवन टन निकल गए, ये थ्री और वन, वन पॉइंट थ्री टन बचे हुए हैं, तो इस वन पॉइंट थ्री टन को वो इतनी रेट पर बेचता है। वन पॉइंट थ्री टन है तो इसको केजी में कन्वर्ट करेंगे हम तो थाउजेंड का मल्टीप्लाई कर देंगे, कितनी रेट पर बेचता है, टू पॉइंट फाइव जीरो की रेट पर, तो इतने पैसे टोटल आ जाएंगे। इसको सॉल्व करेंगे, ये पॉइंट हटा लेंगे सबसे पहले, एक पॉइंट हटाया तो नीचे एक ज़ीरो, फिर ये, ये वाला पॉइंट हटाएंगे तो दो नंबर है तो दो ज़ीरो यहाँ पर और आ जाएंगे। अब ये तीन ज़ीरो हैं तो तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगे यहीं, फिर two five zero into thirteen ये हो जाएगा थ्री टू फाइव जीरो। तो टोटल सेलिंग प्राइस हम निकालेंगे, इतने में बेचा और इतने में बेचा, दोनों को प्लस करेंगे तो ज़ीरो फाइव फोर और थ्री सिक्स और ये ट्वेल्व, ये आ गई सेलिंग प्राइस टोटल one two six five zero. और कॉस्ट प्राइस कितनी थी, इतनी, सेलिंग प्राइस इतनी है, तो प्रॉफिट कैसे निकाल देंगे, इन दोनों को माइनस कर दो, ये है एसपी, और ज़्यादा भी है ये तो प्रॉफिट ही हो जाएगा, तो इसमें से माइनस कर देंगे हम इसे वन ज़ीरो एट ज़ीरो ज़ीरो।
यह आ जाएगा ज़ीरो फाइव और सिक्सटीन में से एट एट और ये वन, ये प्रॉफिट आ जाएगा one eight five zero, one eight five zero third option. Next है three A equal to four B equal to five C, तो ए बी सी तीनों का रेशियो निकालना है। इसका एक तरीका तो यह है कि इन तीनों का एलसीएम ले लें, थ्री फोर और फाइव, इनका एलसीएम कितना आ जाएगा सिक्सटी, और फिर थ्री से डिवाइड करेंगे इसे तो आ जाएगा ट्वेंटी, फिर फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा फिफ्टीन बार कैंसिल हो जाएगा, फिर फाइव से करेंगे तो ट्वेल्व बार, तो ए बी सी तीनों का रेशो आ गया ये। और दूसरा तरीका ये है कि three A equal to four B equal to five C दिया गया है, तो यहाँ पर हमें देखना है, तो यहाँ पर क्या इस वाले को छोड़कर हम बाकी दो का मल्टीप्लाई कर दें, फोर इंटू फाइव का रेशो, यहाँ पर हम इस फोर को छोड़कर बाकी दो का मल्टीप्लाई कर दें, ये थ्री है, थ्री इंटू फाइव रेशो, और यहाँ पर इस फाइव को छोड़कर इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दें, थ्री इंटू फोर, फिर ये ट्वेंटी हो जाएगा ratio, three into five fifteen और थ्री इंटू फोर ट्वेल्व, ये आ जाएगा ratio A ratio B ratio C. Next है three by four journey complete करने के बाद मैंने यह पाया कि मैंने सिक्सटीन किलोमीटर कवर कर लिया है, तो बाकी बची हुई यात्रा कितनी है। Three by fourth, three by fourth complete कर ली है और वो किसके बराबर है, सिक्सटीन किलोमीटर के बराबर है। अब थ्री बाय फोर तो कर लिए, तो बची कितनी हुई, वन में से माइनस करेंगे, टोटल वन को मानते हैं, यह आ जाएगा वन बाय फोर, तो वन बाय फोर यात्रा और बची हुई है, तो थ्री बाय फोर सिक्सटीन के बराबर है, तो वन बाय फोर कितने के बराबर होगा वो हमें देखना है। ये थ्री बाय फोर लिखा हुआ है, वन बाय फोर बनाना है, मतलब इस थ्री को हम हटा दें तो थ्री कहाँ चला जाएगा, ये डिवाइड में चला जाएगा क्योंकि मल्टीप्लाई में है, क्रॉस मल्टीप्लाई में ही नीचे चला जाएगा। तो one by four equal to sixteen, ये डिवाइड में आएगा तो थ्री, इसे कैंसिल कर देंगे तो फाइव बार और वन बचेगा तो वन बाय थ्री, इतनी यात्रा और बची हुई है क्योंकि वन फोर्थ निकालना था हमने हमें, तो वन फोर्थ इतने के बराबर हो जाएगी, तो इतनी जर्नी और बची हुई है, five one by three. Next है ratio of ages of mother and daughter, five ratio one दिया गया है और छः साल के बाद उनका रेशो इतना हो जाता है, तो find the present age of daughter. तो मदर और डॉटर हैं, तो प्रेजेंट एज ले रहे हैं तो प्रेजेंट को हम पी मान लेते हैं, तो रेशो कितना है फाइव रेशो वन, और छः साल के बाद तो इसको हम सिक्स कर देते हैं, मतलब ये पी जीरो हो गया प्रेजेंट का और पी सिक्स मतलब छः साल बाद, छः साल बाद कितना रेशो हो रहा है थ्री रेशो वन। तो इसमें हम डिफरेंस देखते हैं इन दोनों का, फाइव और थ्री का, वन और वन का डिफरेंस सेम नहीं आ रहा है, यहाँ पर टू है और यहाँ पर जीरो है, तो इस डिफरेंस को हमें सेम करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम इन दोनों में जितना डिफरेंस है थ्री और वन में, थ्री में से वन माइनस करेंगे तो टू, तो यहाँ पर हम टू का मल्टीप्लाई कर देंगे इन दोनों में, और इन दोनों में कितना अंतर है फाइव माइनस वन फोर, तो यहाँ पर हम फोर का मल्टीप्लाई कर देंगे इन दोनों में, तो नया रेशो कितना हो जाएगा, टू का करेंगे तो टू इंटू फाइव टेन, ये टू, ये प्रेजेंट का चल रहा है और छः साल बाद का, इसमें फोर का मल्टीप्लाई करेंगे, three into four twelve ratio four into one four. अब नया वाला रेशो ये आ गया, इससे हमें कोई मतलब नहीं है इस वाले से, इस वाले से हम कैलकुलेट करेंगे। तो डिफरेंस कितना आ रहा है, ट्वेल्व और टेन में टू का डिफरेंस है और फोर और टू में भी टू का डिफरेंस है। तो डिफरेंस इक्वल टू हम ये एज इंटरवल लेंगे, प्रेजेंट था छः साल तक जा रहा है तो छः साल ऐड हो रहा है मतलब सिक्स। तो यहाँ से वन इक्वल टू कितना आ जाएगा, टू का डिवाइड करेंगे तो वन इक्वल टू आ जाएगा थ्री। पूछा क्या था, प्रेजेंट एज ऑफ डॉटर, तो प्रेजेंट एज ऑफ डॉटर का रेशो कितना है प्रेजेंट में डॉटर, ये टू था तो वन इक्वल टू थ्री है तो टू इक्वल टू कितना हो जाएगा six, three into two six, answer हो जाएगा सिक्स, सेकेंड ऑप्शन। या फिर इसको एक्स मानकर भी कर सकते हैं। प्रेजेंट रेशो कितना दिया है फाइव और वन, तो टोटल हम मान लेते हैं कि फाइव एक्स है प्रेजेंट में और छः साल बाद लेना है तो सिक्स। प्रेजेंट में डॉटर का कितना है वन, मतलब वन एक्स, मतलब एक्स ही हो जाएगा, प्लस छः साल बाद के लिए इतना, तो बाद में छः साल बाद में रेशो कितना हो रहा है इनका थ्री रेशो वन, तो थ्री डिवाइडेड वन। अब इसको सॉल्व कर लेंगे। ये हो गया था प्रेजेंट का फाइव एक्स, छः साल बाद छः और जोड़ दिए उसमें तो रेशो दिया था थ्री रेशो वन। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फाइव एक्स का वन में five x plus six equal to, इसका करेंगे इसमें three into x three x plus three into six eighteen, ये थ्री एक्स प्लस का है, इस साइड लेके आएंगे तो माइनस का हो जाएगा, five x minus three x two x equal to, ये सिक्स प्लस का है इधर जाएगा दूसरे साइड तो माइनस का हो जाएगा, एट्टीन माइनस सिक्स ट्वेल्व बचेंगे, एक्स टू का डिवाइड कर देंगे इसमें तो ट्वेल्व बाई टू सिक्स आ जाएगा, एक्स की वैल्यू सिक्स और एक्स क्या था मतलब डॉटर की एज पूछी थी तो डॉटर की कितनी थी एक्स, आंसर हो जाएगा सिक्स। नेक्स्ट है ratio of ages of X and Y, six ratio five दिया गया है और इन दोनों के एजेस का प्रोडक्ट मल्टीप्लाई दिया गया है मल्टीप्लिकेशन थर्टी, तो age of X age of Y बतानी है, तो एक्स रेशो वाई कितना दिया है सिक्स और फाइव, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई दिया हुआ है थर्टी, तो सिक्स इंटू फाइव करेंगे तो थर्टी हो जाएगा और जो बराबर दिया गया है थर्टी के, तो यहाँ से वन इक्वल टू वन मिल जाएगा। और पूछा क्या है y की निकालना है, तो y का रेशो कितना है ये फाइव, तो वन इक्वल टू वन है तो फाइव इक्वल टू कितना हो जाएगा फाइव, y की एज हो जाएगी फाइव ईयर्स। या फिर इसको x मानकर भी कर सकते हैं हम, ये सिक्स दिया गया है, सिक्स और फाइव रेशो है तो हम सिक्स एक्स मान लेते हैं और y की मान लेते हैं फाइव एक्स, और दोनों का मल्टीप्लिकेशन दिया हुआ है तो हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं six x into five x, दिया है थर्टी, थर्टी के बराबर है तो सिक्स इंटू फाइव थर्टी और एक्स का एक्स में करेंगे तो x square equal to thirty, ये थर्टी से यहाँ पर डिवाइड कर देंगे तो x square equal to one बचेगा और ये टू है उस साइड जाएगा तो वन बाय टू मतलब वन का रूट हो जाएगा और वन का रूट तो वन ही आता है, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा वन। तो y की एज पूछी हुई थी, y कितना था फाइव एक्स, तो फाइव इंटू वन मतलब फाइव, थर्ड ऑप्शन।
नेक्स्ट है rainfall in Assam has been declining one percent every year. हर साल बारिश एक परसेंट कम हो जाती है। तो 2004 की कंपैरिजन में 2001 में वहाँ पर कितने परसेंट बारिश अधिक हुई होगी? क्योंकि कम हो रही है तो पहले ज़्यादा ही होगी। तो इसको या तो ऐसे सॉल्व कर सकते हैं कि पहले हम हंड्रेड मान लें तो उसके पहले एक साल क्या एक परसेंट कम हुई होगी तो नाइन्टी नाइन हो जाएगी। फिर उसके बाद और एक परसेंट कम, तो फिर उसको पूरा कैलकुलेट नाइन्टी नाइन इंटू नाइन्टी नाइन ऐसे करके बहुत लंबा पड़ जाएगा। लेकिन इसको हम रेट से कंपेयर करके भी निकाल सकते हैं। यहाँ पर टाइम कितना दिया गया है, 2001 से 2004, मतलब एक से दो, तीन, चार, तीन साल तक के लिए हमें देखना है कितना परसेंट कम हो रहा है। तो पहले साल के लिए देखते हैं हम, फर्स्ट ईयर, पहली साल में टोटल का जितना भी टोटल था उसका एक परसेंट कम हो जाएगा, एक परसेंट कमी आई। उसके बाद दूसरे साल में, दूसरे साल में भी एक परसेंट की कमी आएगी, लेकिन इसमें जो एक परसेंट पहले हुई थी उसका भी एक परसेंट हमें लेना पड़ेगा। तो वन का वन परसेंट कितना हो जाएगा, वन का वन परसेंट मतलब वन डिवाइडेड बाय हंड्रेड, मतलब ये वन बाय हंड्रेड, तो दो के बाद जीरो लगा देंगे, zero point zero one, zero point zero one percent की कमी आ जाएगी। उसके बाद तीसरे साल के लिए टोटल का एक परसेंट कम होगा। उसके बाद ये जो पहले साल के लिए एक परसेंट लग रहा था इसका भी हमें एक परसेंट लेना पड़ेगा, इसका एक परसेंट कितना, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। और फिर दूसरे साल के लिए एक परसेंट लग रहा था तो इसका भी हमें एक परसेंट लेना पड़ेगा, तो फिर से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट की कमी। और फिर इसका इसका वन परसेंट लेना पड़ेगा, तो वन परसेंट मतलब वन डिवाइडेड बाय हंड्रेड, और किसका लेना है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का। तो दो ज़ीरो हैं तो इसके बाद दो ज़ीरो और बढ़ा दो इधर, मतलब ज़ीरो वन, ये दो हैं तो एक और दो और फिर पॉइंट लगाएंगे तो इतना आ जाएगा, प्लस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो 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 और वन। अब तीनों साल के लिए कमी देखना है तो इन सबको हम प्लस कर देंगे। तो अगर ऑप्शन से देखें तो टू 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 मतलब तीन परसेंट से कम तो आएगा नहीं, क्योंकि एक ये हो गया, एक ये और तीन, तीन तो हो ही जाएंगे और तीन से ज़्यादा आएगा तो ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता, तीन से ज़्यादा ही आएगा तो ये फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा आंसर। इन सबको जोड़ेंगे हम तो इतना ही आएगा, लगभग थ्री पॉइंट ज़ीरो थ्री के अप्रॉक्स। तो इतने परसेंट बारिश अधिक होती थी, थ्री पॉइंट ज़ीरो थ्री। नेक्स्ट है x by four equal to, कुछ भी नहीं करना, सॉल्व करना है। X by four equal to three है तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, x equal to three into four twelve, x की वैल्यू आ गई ट्वेल्व। नेक्स्ट है radius of a sphere is increased by fifty percent. एक गोले की रेडियस को फिफ्टी परसेंट बढ़ा दिया जाता है तो परसेंटेज इंक्रीज कितना हो जाएगा उसके सरफेस एरिया में। सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर या गोले का क्षेत्रफल कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर।
तो यहाँ पर परसेंटेज इंक्रीज पूछा मतलब परसेंटेज चेंज पूछा है, तो एक फॉर्मूला यूज़ किया जाता है plus minus x plus minus y plus plus minus x into में प्लस माइनस वाई और डिवाइड में हंड्रेड। मतलब अगर कोई दो वैल्यूज़ हो रही होती हैं, कम हो रही है तो हम ज़्यादा हो रही तो प्लस लेंगे और कम हो रही तो माइनस लेंगे। तो दो वैल्यूज़ के लिए होता है परसेंट चेंज के लिए कि बढ़ रहा है या घट रहा है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, रेडियस फिफ्टी परसेंट बढ़ रही है, मतलब प्लस ये एक स्फीयर है, ये एक गोला है मतलब, तो गोले के केस में दोनों वैल्यूज़ को हम सेम लेते हैं। तो बढ़ रही है तो एक्स की जगह पर क्या रखेंगे फिफ्टी और प्लस का लेंगे क्योंकि बढ़ रही है, प्लस वाई की जगह पर भी फिफ्टी ही लेंगे क्योंकि बढ़ रहा है तो प्लस ही लेंगे, प्लस फिर यहाँ पर भी फिफ्टी इंटू वाई की जगह पर फिफ्टी डिवाइड में हंड्रेड, ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगे, फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, ये फिफ्टी फिफ्टी हंड्रेड हो जाएंगे, hundred plus five into five twenty five, तो ये हो जाएगा one twenty five percent. One twenty five percent की मतलब इतना परसेंट बढ़ जाएगा सरफेस एरिया वन ट्वेंटी फाइव परसेंट। या फिर इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि फिफ्टी परसेंट रेडियस बढ़ रही है, फिफ्टी परसेंट मतलब कितना, fifty percent, fifty divided by hundred, cancel करेंगे तो वन बाय टू आ जाएगा, ये जीरो से जीरो और ये टू बार कैंसिल हो जाएगा तो वन बाय टू। तो इसमें ये वन तो बाद का है और ये टू है टोटल, तो टू टोटल लेना है हमें, तो टू का फिफ्टी परसेंट लेना है, टू का फिफ्टी परसेंट मतलब पहले वाली रेडियस ले रहे हैं हम आर वन और बाद वाली रेडियस are to. तो रेडियस पहले कितनी थी टू, आर वन ले ली हमने पहले की, तो टोटल कितनी थी टू। अब इसका फिफ्टी परसेंट ये बढ़ रही है तो टू का फिफ्टी परसेंट कितना होता है वन, तो टू में हम वन और जोड़ दें, टू प्लस वन थ्री, बाद में रेडियस इतनी आ गई। तो इसका सरफेस एरिया पहले कितना हो जाएगा, सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो ए वन मतलब area four pi r square r one square मतलब टू का स्क्वायर, और ए टू कितना हो जाएगा four pi r square, four pi r मतलब थ्री, तो थ्री का स्क्वायर। अब इन दोनों में परसेंट चेंज देखना है, परसेंट इंक्रीजमेंट कितना हुआ। तो जब भी कभी परसेंट इंक्रीज या डिक्रीज पूछा जाए तो जो कांस्टेंट वैल्यूज होती हैं उनको हम पहले ही कैंसिल कर देते हैं, मतलब बाद में वो कैंसिल होने वाली होती हैं तो स्टार्टिंग में ही नहीं लिखो इन्हें। तो इसकी जगह पर हम क्या ले लेंगे फोर, टू का स्क्वायर फोर, और ए टू मतलब बाद का ये हो जाएगा नाइन। तो इसमें देख लेते हैं कितना बड़ा, ये चार है ये नौ है, तो बड़ा कितना नाइन माइनस फोर फाइव, और किससे देखना है हमें पहले वाले से, तो पहले कितना था ए वन, तो डिवाइड में फोर, और परसेंटेज देखना है तो इंटू हंड्रेड भी कर देंगे, तो ये फोर से पच्चीस बार कैंसिल हो जाएगा और five into twenty five equal to one two five percent, one two five percent increase हो जाएगा सरफेस एरिया।
और अगर ये फोर पाई फोर पाई को हम ले लेते तो यहाँ पर फोर पाई होता फाइव के साइड में और नीचे भी फोर पाई होता तो कैंसिल हो जाता, तो आंसर हो जाएगा वन टू फाइव। नेक्स्ट है, एक रेक्टेंगुलर टैंक है, आयताकार टैंक, जिसकी लंबाई इतनी है, चौड़ाई इतनी है और दो मीटर हाइट तक वो भरा हुआ है, दो मीटर हाइट तक पानी भरा हुआ है उसमें। तो how much area will have wet surface, मतलब उस टैंक में कितना एरिया, कितना क्षेत्रफल होगा जो गीला होगा। तो एक टैंक बना लेते हैं हम। ये हो गया रेक्टेंगुलर टैंक, क्यूबॉइड हो गया, घनाभ। इसकी लंबाई है दस, चौड़ाई है पाँच, ये वाली लेंथ, और दो मीटर तक भरा हुआ है। तो दो मीटर ये पूरा नहीं लेना है, ये हाइट जो इसकी है पूरी नहीं लेनी है, हमें दो मीटर तक लेनी है। तो दो मीटर मान लेते हैं कि यहाँ तक है, तो ये इतना भरा हुआ है। तो हाइट हमें इसकी कितनी लेनी है, टू मीटर तक, क्योंकि टू मीटर तक ये भरा हुआ है, ये हाइट हो गई यहाँ तक, ये टू है। तो ये निकालना है कितना कितना एरिया इसमें गीला होगा। तो जहाँ तक पानी भरा हुआ है उतना एरिया, उतना क्षेत्रफल यहाँ पे गीला हो जाएगा। तो हम रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे, क्यूबॉइड का नहीं निकालेंगे, घनाभ का, रेक्टेंगल का, आयत का एरिया निकाल कर इसको देखेंगे कि कहाँ कहाँ तक गीला है। तो सबसे पहले हम ये वाला पार्ट ले लें, ये इतना हिस्सा आयत का, ये क्या बन गया, ये एक आयत ही बन गया, रेक्टेंगल बन गया। इसकी लंबाई हो गई इतनी टेन और टू। तो रेक्टेंगल का एरिया हम कैसे निकालते हैं, लेंथ इंटू ब्रेड्थ करके, दोनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, टू इंटू टेन, लंबाई इंटू चौड़ाई। और इसी तरह की सेम एक दी, मतलब इतना हिस्सा उस तरफ भी होगा, तो हमें इसमें इंटू टू करना पड़ेगा, क्योंकि सेम इतना ही पार्ट उस तरफ होगा जो गीला हो जाएगा। तो ये हो जाएगा टेन इंटू ट्वेंटी और फोर्टी। अब हमें ये वाला पार्ट लेना है, ये वाली, ये एक रेक्टेंगल बन गया, फाइव है लंबाई और ये टू, लंबाई इंटू चौड़ाई, तो फाइव इंटू टू ये एरिया हो जाएगा। और इसी तरह का सेम हिस्सा इस तरफ भी होगा यहाँ पर, तो हम इसमें इंटू टू और कर देंगे, तो फाइव इंटू टेन और ट्वेंटी, इतना एरिया आ गया। अब इसमें गीला होने वाला हिस्सा क्या है, एक नीचे वाली, नी, नीचे वाला हिस्सा भी रहेगा, इसकी लंबाई ये रहेगी और चौड़ाई ये, और ऊपर तो कुछ होगा नहीं क्योंकि पूरा भरा नहीं है ये। तो टेन इंटू फाइव ये फिफ्टी। इसमें ऊपर वाला पार्ट हमने इसलिए नहीं लिया क्योंकि पानी केवल नीचे वाली सरफेस पर ही टच हो रहा है, ऊपर तक तो भरा ही नहीं है। तो ये एरिया, ये एरिया और ये, इन तीनों को प्लस कर देंगे, तो ये सिक्सटी और सिक्सटी प्लस फाइव तो वन वन जीरो मीटर स्क्वायर।
टोटल एरिया जाएगा one one zero metre square. Next है, एक नंबर है जिसमें उसकी डिजिट्स का प्रोडक्ट ट्वेल्व है और अगर उसमें थर्टी सिक्स जोड़ देते हैं तो डिजिट्स रिवर्स हो जाती हैं, पलट जाती हैं, मतलब आपस में बदल जाती हैं, तो वह नंबर कौन सा होगा? अब वो नंबर टू डिजिट का है, थ्री डिजिट का ये मालूम नहीं है, लेकिन ऑप्शंस में दे-, देखें तो टू डिजिट का हो रहा है। अब या तो एक जो फॉर्मूले से होता है ten into tens digit into plus one digit, वैसे कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग पड़ेगा, हम इसको ऑप्शन से चेक करते हैं। एक नंबर है जिसकी डिजिट्स का मल्टीप्लाई ट्वेल्व है, अंकों का गुणनफल बारह है, तो पहले ऑप्शन में देखें फोर इंटू थ्री बारह, सिक्स इंटू टू बारह, बारह बारह, सब में बारह हो रहा है, ये वाले से आंसर नहीं मिल रहा है। फिर क्या बोला है, अगर उस नंबर में थर्टी सिक्स जोड़ देते हैं तो उसकी डिजिट्स आपस में बदल जाती हैं। फोर्टी थ्री में अगर हम थर्टी सिक्स जोड़ेंगे तो सेवेंटी नाइन मिलेगा, ये और ये दोनों अलग अलग हैं, आपस नहीं बदली हैं, तो ये आंसर नहीं है। ट्वेंटी सिक्स में हम थर्टी सिक्स जोड़ देते हैं, छः और छः ये बारह और ये सिक्स, सिक्सटी टू मिला, तो ये ट्वेंटी सिक्स और सिक्सटी टू डिजिट्स आपस में बदल गई हैं, जो पहले थी वो बाद में आ गई, आपस में बदल गई, तो ये आंसर हो सकता है। थर्ड में जोड़ते हैं थर्टी सिक्स, तो छः और चार दस, ये तो लास्ट में ज़ीरो आ रहा है, तो ये तो होगा नहीं आंसर। फिर सिक्सटी टू में थर्टी सिक्स जोड़ें तो ये सिक्स सेवन एट, तो भी ये सेम नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर भी रिवर्स नहीं होगा। एक तो नंबर डिजिट सेम होनी चाहिए और आपस में बदल भी जाएंगी, तो ट्वेंटी सिक्स और सिक्सटी टू ये इसका आंसर हो जाएगा, वह नंबर होगा छब्बीस। नेक्स्ट है, a car covers one fourth of the distance, इतनी स्पीड से वन फोर्थ डिस्टेंस को वो इतनी स्पीड से कवर करती है और बाकी बची हुई डिस्टेंस इतनी स्पीड के डबल स्पीड से कवर करती है। इधर total time taken, total time उनको दस घंटे लगता है, तो डिस्टेंस क्या होगा, कुल दूरी निकालनी है। क्या वन फोर्थ, इसमें वन फोर्थ डिस्टेंस वो ट्वेंटी फाइव किलोमीटर की स्पीड से, किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर करता है, तो वन अपॉन फोर है, तो इसमें हम फोर को टोटल मान सकते हैं और वन वो कवर कर रहा है इतनी स्पीड से, तो अगर हम फोर को टोटल मान लेते हैं तो इसका वन फोर्थ कितना हो जाएगा, फोर का वन फोर्थ वन होगा और बाकी बचा हुआ कितना, फोर में से वन माइनस करेंगे तो थ्री, तो ये वन फोर्थ डिस्टेंस जो है वो 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर कर रहा है और बाकी बची हुई डिस्टेंस वो इससे डबल स्पीड से कवर कर रहा है। 25 का डबल कितना हो जाएगा, 50। ये हो गई स्पीड। अब दिया क्या है, टोटल टाइम 10 घंटे लगता है, तो हम ये निकाल लेते हैं T one plus T two equal to total time कि पहले डिस्टेंस में लगा गया टाइम टी वन है और दूसरी डिस्टेंस में लगा गया टाइम टी टू है और टोटल है टी, मतलब टेन दिया गया है जो, तो इस स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहाँ पर टाइम है तो टी बराबर क्या हो जाएगा, वन फोर था, ट्वेंटी फाइव से कर रहा था, टोटल मान लिया था हमने कि फोर है, तो इसका वन फोर्थ हो जाएगी डिस्टेंस, मतलब वन फोर्थ कितना हो जाएगा वन, और बाकी बचा हुआ फोर माइनस वन थ्री। तो वन को वो कवर कर रहा था ट्वेंटी फाइव की स्पीड से और बाकी बचे हुए थ्री पार्ट को कर रहा था ट्वेंटी फाइव के डबल से, तो फिफ्टी, ये स्पीड स्पीड आ गई। स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो यहाँ से हम टाइम के बराबर निकालेंगे, टी को हम यहाँ ले जाएं, एस को यहाँ ले आएँ, तो टी बराबर हमें क्या मिल जाएगा, डिस्टेंस डिवाइड में स्पीड। तो हम पहले वाले में लगा हुआ टाइम टी वन और दूसरे में लगा हुआ टाइम टी टू इक्वल टू टी के बराबर रख दें। पहले डिस्टेंस में लगा गया टाइम कितना होता है, टाइम का फॉर्मूला है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस हमने क्या मानी है वन, तो वन डिवाइड में क्या स्पीड, स्पीड कितनी है इसकी ट्वेंटी फाइव, प्लस दूसरे वाले डिस्टेंस के लिए हम टाइम निकालेंगे, तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है डिस्टेंस, डिस्टेंस कितनी है थ्री, डिवाइड में स्पीड, स्पीड इसकी कितनी हो गई फिफ्टी, क्योंकि डबल स्पीड से कर रहा है cover, equal to total time, total time दिया गया है टेन। अब इसको सॉल्व करें, एलसीएम लेंगे या फिर एलसीएम लेने के बजाय ये कर सकते हैं कि हम डिनोमिनेटर में जो है उसको इक्वल कर लें। ये ट्वेंटी फाइव दिया है, अगर इसमें हम ऊपर नीचे टू टू का मल्टीप्लाई कर दें, यहाँ पर भी टू का और यहाँ पर भी टू का, तो ये ऊपर हो जाएगा टू और नीचे ट्वेंटी फाइव इंटू टू मतलब फिफ्टी प्लस ये थ्री बाय फिफ्टी इक्वल टू टेन। ये फिफ्टी फिफ्टी एलसीएम मतलब फिफ्टी आएगा, तो ऊपर वाला सेम जुड़ जाएंगे, थ्री प्लस फाइव कितना फाइव इक्वल टू टेन। ये फाइव से टेन बार कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आएगा वन अपॉन टेन इक्वल टू टेन। यहाँ से हम वन इक्वल टू निकालें, इस टेन का मल्टीप्लाई इसमें कर देते हैं तो हंड्रेड हो जाएगा, वन इक्वल टू हंड्रेड के बराबर मिल गया। अब क्वेश्चन में पूछा था टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस हमने क्या मानी थी फोर, तो फोर के बराबर हम निकाल देते हैं। जब वन इक्वल टू हंड्रेड है तो फोर इक्वल टू कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड, टोटल डिस्टेंस हो जाएगी फोर हंड्रेड किलोमीटर। या फिर इस क्वेश्चन को एक्स मानकर भी कर सकते हैं। टोटल डिस्टेंस हमने मान ली कि एक्स है और स्पीड का फॉर्मूला वही डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो यहाँ से टाइम के बराबर हम निकालेंगे, टाइम बराबर मिलेगा टी, एस को नीचे ले जाएंगे तो T equal to distance upon time, distance upon speed. यहाँ पर टोटल टाइम दिया गया है टेन, तो पहली डिस्टेंस में लगा हुआ टाइम टी वन प्लस दूसरी डिस्टेंस में लगा हुआ टाइम टी टू इक्वल टू टोटल दिया गया है टी। तो टी वन हम निकालेंगे, पहले डिस्टेंस में लगा हुआ टाइम, तो डिस्टेंस कितनी है, ये टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस कितनी हो रही है वन फोर्थ है, तो एक्स का वन फोर्थ हो जाएगा एक्स अपॉन फोर, और स्पीड कितनी है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का हम इसमें डिवाइड करेंगे तो ये नीचे है तो ऊपर जाएगा तो पलट जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन वन इसको मान लो, तो ऊपर जाएगा तो पलट जाएगा, मतलब x upon four into one upon twenty five हो जाएगा ये।
तो x डिवाइड में फोर इंटू ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा time plus x by four distance हो गई है, तो बाकी बची हुई कितनी हो गई, one minus x by four, तो फोर माइनस वन नहीं एक्स, क्योंकि टोटल तो हमने एक्स मानी है ना, तो एक्स में से माइनस करेंगे, तो x minus x by four है, एलसीएम इसका फोर आएगा, तो फोर एक्स माइनस एक्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स डिवाइड में फोर, इतना डिस्टेंस है बाकी बचा हुआ। हम टाइम निकाल रहे हैं, टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस और डिवाइड में स्पीड करना है, तो डिस्टेंस तो आ गई, अब डिवाइड में स्पीड करनी पड़ेगी, लेकिन स्पीड कितनी, ट्वेंटी फाइव की डबल, तो कितनी हो जाएगी फिफ्टी, तो फिफ्टी रहेगा। इसी तरह से ये फिफ्टी यहाँ पर आएगा तो वन अपॉन फिफ्टी आएगा, तो हम फिफ्टी का डायरेक्ट यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं, इक्वल टू टोटल टाइम दिया गया है टेन, ये इतना हो गया था डिस्टेंस और ये है फिफ्टी स्पीड, ये मान लो ये डिस, ये डिस्टेंस थी, इसके डिवाइड में हम स्पीड करेंगे तो फिफ्टी, अब नीचे कुछ नहीं तो हम वन मान लेते हैं, इतना पार्ट हो गया, ये डिस्टेंस है और ये स्पीड है, ये फिफ्टी अपॉन वन ऊपर जाएगा तो चेंज हो, मतलब पलट जाएगा, तो three x by four into one upon fifty, तो यही लिखा था थ्री एक्स, ये थ्री एक्स डिवाइड में four into fifty, four into fifty. अब इसको हम सॉल्व करें, ये फोर है, फोर है नीचे, वन अपॉन फोर को कॉमन निकाल लें हम, वन अपॉन फोर, अंदर क्या बचेगा x upon twenty five plus three x upon fifty equal to ten. अभी फोर यहाँ पर नीचे मल्टीप्लाई में है तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर को यहाँ भेज दें डायरेक्ट, तो यहाँ पर फोर्टी लिख देते हैं और यहाँ से ये काट देते हैं, क्योंकि फोर को हमने वहाँ मल्टीप्लाई किया टेन में तो फोर्टी हो गया। अब ये क्या है एक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव, या तो इसका एलसीएम लेना पड़ेगा, नहीं तो फिर ऐसा है कि हम नीचे नीचे का पार्ट सेम कर लें, ट्वेंटी फाइव है इसको क्या करें कि फिफ्टी हो जाए, टू टू का मल्टीप्लाई कर दें, यहाँ पर भी टू का मल्टीप्लाई और यहाँ पर भी टू का मल्टीप्लाई, तो क्या हो जाएगा two x divide two into twenty five fifty plus ये three x plus fifty equal to forty, ये two x plus three x क्या हो जाएंगे फाइव एक्स डिवाइड में fifty equal to four zero, ये कैंसिल हो जाएगा टेन बार फिफ्टी, तो ये टेन यहाँ डिवाइड में है, फोर्टी के मल्टीप्लाई में पहुंच जाएगा, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा फोर्टी इंटू टेन, एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर हंड्रेड, और एक्स क्या था टोटल डिस्टेंस थी, टोटल डिस्टेंस कितनी आ गई फोर हंड्रेड। नेक्स्ट है in a ten in a one kilometre race A beats B by fifty metre या फाइव सेकेंड्स, मतलब एक किलोमीटर की रेस में ए हरा देता है बी को पचास मीटर से या फिर फाइव सेकेंड से, एक ही बात है, तो पचास मीटर या फाइव सेकेंड, टाइम बताया है इतना, तो ए को रेस पूरी करने में कितना टाइम लगेगा।
देखो पूरी रेस कितनी है, वन किलोमीटर की है, ये मीटर में दिया गया है। वन किलोमीटर मतलब हज़ार मीटर की टोटल रेस हो गई। तो ए जीत गया, तो ए ने कितना किया होगा, ए ने तो पूरा हज़ार ही कवर किया होगा, हज़ार मीटर, और बी ने क्या किया होगा, बी हार गया मतलब पचास मीटर से, तो पचास मीटर कम कर दो, नाइन फिफ्टी कवर किया होगा इसने। अब क्या बताना है, डिस्टेंस तो इतनी कवर की, टाइम यहाँ पर टाइम बताना है कि ए को कितना टाइम लगा। तो स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। यहाँ से अगर हम टी के बराबर निकालें, टी को यहाँ ले जाएं, एस को यहाँ ले आएँ, तो टी इक्वल टू क्या मिल जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। या फिर इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ये ए और बी, ये डिस्टेंस आ गया। अगर इसको कैंसिल करें तो ज़ीरो से ये ज़ीरो और फाइव से करेंगे तो ट्वेंटी, ये वन बार और नाइन बार फोर्टी फाइव, तो ये कैंसिल कर दिया, तो डिस्टेंस कितनी आ गई, डिस्टेंस का रेशो आ गया ट्वेंटी रेशो नाइनटीन। अब अगर हम इस फॉर्मूले भी देखें, speed equal to distance upon time, तो डिस्टेंस और स्पीड सेम है, सेम प्रपोर्शनल प्रपोर्शन में चलती हैं, तो जितनी डिस्टेंस चल रही है उतनी ही स्पीड चलेगी। तो डिस्टेंस का रेशो कितना आ गया, ट्वेंटी रेशो नाइनटीन, तो स्पीड का भी सेम ही होगा ट्वेंटी और नाइनटीन। अब यहाँ से स्पीड और टाइम देखें तो ये उल्टे चल रहे हैं, इनवर्स प्रपोर्शन में है, व्युत्क्रमानुपात में है, तो जितना ये होगा उसका उल्टा ये होगा टाइम। स्पीड और टाइम अपोजिट जाएंगे, तो टाइम कितना हो जाएगा, ट्वेंटी है और ये नाइनटीन है, तो टाइम के लिए ये नाइनटीन हो जाएगा रेशो, ये ट्वेंटी। अब ये टाइम का रेशो आ गया नाइनटीन रेशो ट्वेंटी। ये पलट कैसे दिया देखो, ये ट्वेंटी है और ये नाइनटीन है, वन अपॉइंट ट्वेंटी, ये वन अपॉइंट नाइनटीन। अब इसमें कोई ऐसी चीज़ का मल्टीप्लाई करो कि इन दोनों से, मतलब या तो एलसीएम ले लो या फिर ट्वेंटी इंटू नाइनटीन का इसमें ऊपर नीचे यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसमें भी और इसमें भी। तो ट्वेंटी इंटू नाइनटीन का मल्टीप्लाई किया यहाँ पर और यहाँ पर, तो ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा केवल नाइनटीन, और यहाँ पर नाइनटीन से नाइनटीन कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा केवल ट्वेंटी। इसलिए यहाँ पर नाइनटीन और ट्वेंटी ये लिख दिया टाइम का रेशो नाइनटीन रेशो ट्वेंटी। अब क्वेश्चन में क्या दिया है कि पाँच सेकंड से जीता है, तो टाइम इंटरवल का दोनों टाइम का अंतर कितना दिया गया है, पाँच। तो ट्वेंटी माइनस नाइनटीन कितना आ जाएगा, वन। और कितने से जीता, पाँच सेकंड से जीता था, तो टाइम इंटरवल पाँच ही है, तो वन इक्वल टू फाइव हमें मिल गया। क्वेश्चन में पूछा है कि ए को कितना टाइम लगता है, तो ए का टाइम का रेशियो कितना है, नाइनटीन, तो वन इक्वल टू फाइव है, तो नाइनटीन इक्वल टू कितना हो जाएगा, नाइनटीन का मल्टीप्लाई कर दें फाइव में, तो ये हो जाएगा नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव सेकेंड्स लगेंगे उसको।
नेक्स्ट है A can complete a work in eight days working ten hours a day. A आठ दिन में कंप्लीट करता है दस घंटे काम करने पर और बी उसी काम को आठ घंटे एक दिन में काम करने पर बारह दिन में कंप्लीट करता है। तो अगर वो दोनों साथ में काम करेंगे तो कितने दिन लगेंगे उस काम को फिनिश करने में, अगर वो एक दिन में छः घंटे काम करते हैं तो। तो ए दस घंटे एक दिन में काम करता है और आठ दिन लगते हैं, तो ए को आठ दिन में फिनिश करता है और दर दस घंटे एक दिन में काम करता है। ये हम टोटल वर्क इक्वल कर रहे हैं। और बी कितना करता है बारह दिन में और एक, एक दिन में आठ घंटे काम करता है। ये total work equal to total work हमने लिखा हुआ है। अब यहाँ से हम ए रेशो भी निकालेंगे। सबसे पहले इसे कैंसिल कर दें, इक्वल में हम कैंसिल कर सकते हैं। टू से ये सिक्स बार कैंसिल होगा और ये फाइव बार कैंसिल होगा, एट से एट कैंसिल हो जाएंगे। ये हो जाएगा A into five equal to B into six. तो बी को हम यहाँ ले आए नीचे, A upon B equal to यहाँ पर सिक्स था, इसको हम डिवाइड में लेके जाएंगे फाइव को। ये ए और बी के एफिशिएंसी का रेशो आ गया है, मतलब एक दिन में वो कितना काम करते हैं, ए सिक्स और बी फाइव। अब हम इस वाली इक्वेशन में या तो यहाँ पर ए की वैल्यू सिक्स रख दें, यहाँ पर बी की वैल्यू फाइव रख दें तो टोटल वर्क निकल आएगा। हम यहाँ पर इस वाले पार्ट में ए इक्वल टू सिक्स रख रहे हैं, तो ए इक्वल टू सिक्स रखेंगे तो सिक्स इंटू फिर एट इंटू टेन, यह आ जाएगा टोटल वर्क। क्योंकि हमने टोटल वर्क को ही इक्वल रखा था, लेकिन ए और बी की वैल्यूज हमें मालूम नहीं थी। एफिशिएंसी का रेशो हमने निकाल लिया, मतलब एक दिन का काम। फिर six into eight into ten ये हो जाएगा फोर एट, या फिर इसको मल्टीप्लाई नहीं करते, इतना ही रहने देते हैं, ये हो गया टोटल वर्क। तो हमें निकालना क्या है कि ए और बी को कितने डेज लगेंगे। तो ए और बी का एक दिन का ये एफिशिएंसी है, तो दोनों को हम प्लस कर दें वन डे का, तो सिक्स प्लस फाइव कितना हो जाएगा इलेवन। ए प्लस बी दोनों के लिए इंटू वो कितने घंटे काम करते हैं एक दिन में, छः घंटे, into number of days. Number of days हमें पता नहीं है तो हम उसकी जगह पर डी लिख देते हैं। इक्वल टू ये टोटल वर्क आ गया है, और टोटल वर्क हमने क्या निकाला था ये, तो ये पूरा मल्टीप्लाई में ही हम लिख देते हैं क्योंकि बाद में कैंसिल होने वाला था इसलिए मल्टीप्लाई नहीं किया था। अब यहाँ से डी की वैल्यू निकालनी है, तो डी इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये यहाँ पर कैंसिल कर दें, सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा, ये एट इंटू टेन एट्टी, और ये डी के मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में जाएगा इलेवन। इसको कैंसिल कर देंगे इलेवन से, ये सेवन बार चला जाएगा सेवेंटी सेवन, और फिर तीन बच जाएगा तो eleven, seven three by eleven days लगेंगे उन दोनों को काम फिनिश करने में, ए और बी को। First option. नेक्स्ट है if the Deepak's age will be thrice his present age. Deepak की एज प्रेजेंट से तीन गुनी हो जाएगी सत्रह साल में, तो प्रेजेंट में उसकी एज कितनी है, मतलब उसकी एज तीन गुनी हो जाएगी, मतलब अगर एक है तो तीन गुनी हो जाएगी थ्री, सत्रह साल में, तो एक बराबर कितना है सत्रह।
तो तीन, तीन बराबर कितना हो जाएगा, three इक्वल टू सेवनटीन इंटू थ्री, मतलब फिफ्टी वन, फिफ्टी वन हो जाएगी एज। नेक्स्ट है the average age of five members is twenty one years. Five members हैं जिनका एवरेज एज दिया गया है ट्वेंटी वन। यंगेस्ट मेंबर की, सबसे छोटे सदस्य की एज है फाइव ईयर्स। तो find the average age of the family, family की औसत एज निकालनी है जब उस यंगेस्ट मेंबर का, सबसे छोटे मेंबर का जन्म हुआ होगा तब। तो एवरेज कितना है ट्वेंटी वन और टोटल मेंबर कितने हैं फाइव, तो हम सम निकाल सकते हैं। एवरेज में हम टोटल मेंबर्स का मल्टीप्लाई करके सबकी एज का सम आ जाएगा ये फाइव और फाइव टू जो टेन, वन जीरो फाइव। तो इसमें ये बोला है कि जो सबसे छोटा मेंबर है उसके जन्म के समय, मतलब उसकी एज तो ज़ीरो होगी, मतलब अगर वो पाँच साल का है तो उसको ज़ीरो तक आने में कितने पाँच साल पहले आना पड़ेगा। तो इन सब में से हम पाँच साल पहले तक की एज माइनस कर देंगे। तो एक के लिए हम पाँच का माइनस करेंगे तो पाँच के लिए कितना पच्चीस, पच्चीस कम कर दें, वन ज़ीरो फाइव में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे तो ज़ीरो और ये एट। तो पाँच साल पहले उन सब की एज का सम कितना हो जाएगा एट्टी ईयर्स। तो सम इतना है और टोटल नंबर से हम डिवाइड कर देंगे। एवरेज कैसे निकालते हैं, टोटल सम एट्टी दिया गया है, डिवाइड में टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स। तो ये जो सबसे छोटा था वो तो हट जाएगा क्योंकि उसकी, उसकी, उसकी एज कितनी ज़ीरो हो गई, तो उसको हम हटा देंगे। तो पाँच थे, पाँच में से एक माइनस कर दो चार, चार मेंबर हो गए। ये कैंसिल करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा, एवरेज एज हो जाएगी न्यू वाली ट्वेंटी, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है एज ऑफ मदर टेन ईयर्स है को दस साल पहले मदर और डॉटर, मतलब मदर थ्राइस थी डॉटर से, इसमें हमें मदर और डॉटर लेना है। तो दस साल पहले, तो दस साल पहले की हम पी माइनस टेन लिख सकते हैं। दस साल पहले मदर की एज थ्राइस थी, तीन गुनी थी, तो अगर हम डॉटर को वन मान लें तो मदर कितनी हो जाएगी थ्री। उसके बाद टेन ईयर्स लेटर, दस साल बाद, तो दस साल बाद के लिए हम पी प्लस टेन, दस साल बाद मदर की दुगनी हो जाएगी डॉटर से, अगर डॉटर की एक है तो मदर की कितनी हो जाएगी two. The ratio of present ages, present में उन दोनों की एज का रेशो निकालना है। तो यहाँ पर हम डिफरेंस देखें, थ्री में से टू माइनस करेंगे तो वन आ रहा है और one minus one zero, difference same नहीं है तो इस डिफरेंस को हमें सेम करना पड़ेगा। तो इन दोनों का अंतर का मल्टीप्लाई हम यहाँ करेंगे, टू माइनस वन वन, तो वन का मल्टीप्लाई करेंगे हम इन दोनों में, और इन दोनों का डिफरेंस थ्री माइनस वन टू, तो टू का मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे, डिफरेंस इक्वल करने के लिए कर रहे हैं हम। तो पी माइनस टेन कितना हो जाएगा, यहाँ पर वन का मल्टीप्लाई करेंगे, three into one three ratio one into one one, फिर पी प्लस टेन, ये टू इंटू टू फोर और वन इंटू टू टू। अब ये पुराने वाले रेशो का कोई काम नहीं है, हम नए वाले रेशो से देखेंगे। अभी डिफरेंस एक सेम आ गया, फोर माइनस थ्री वन होता है, टू माइनस वन वन होता है, तो डिफरेंस कितना है इन दोनों के बीच में, वन का। इक्वल टू हम टाइम ये ईयर इंटरवल देखेंगे तो माइनस टेन था तो दस साल आगे तक आएंगे, दस साल और उसके बाद और दस आना है तो कितने, बीस साल। बीस साल का इंटरवल चल रहा है। या फिर ऐसे भी देख सकते हैं, अगर एक माइनस में है और दूसरा प्लस में है तो मतलब अलग अलग साइन है तो हम इसको प्लस करेंगे, और अगर सेम सेम होते तो माइनस कर देते। तो वन इक्वल टू ट्वेंटी आ गया। तो यहाँ से हम कोई भी एज निकाल सकते हैं, हम दस साल पहले की निकाल लेते हैं। वन इक्वल टू ट्वेंटी है तो थ्री इक्वल टू कितना हो जाएगा, थ्री का मल्टीप्लाई कर दें दोनों साइड तो थ्री इंटू वन थ्री और थ्री इंटू ट्वेंटी सिक्सटी, तो थ्री इक्वल टू सिक्सटी आ गया। उसके बाद वन इक्वल टू निकालें तो वन इक्वल टू तो निकला ही हुआ है ट्वेंटी, तो मदर की कितनी आ गई सिक्सटी और डॉटर की ट्वेंटी। ये दस साल पहले की थी, दस साल आगे आने के लिए हमें दस और जोड़ना पड़ेगा प्रेजेंट में लाने के लिए, तो दस इसमें जोड़ दिया हमने, सिक्सटी प्लस टेन सेवेंटी और ट्वेंटी प्लस टेन थर्टी, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, सेवन बाय थ्री मतलब सेवन रेशो थ्री। मदर और डॉटर की प्रेजेंट एज का रेशो आ गया सेवन रेशो थ्री। इसके आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.